26 फरवरी की कुछ ऐतिहासिक घटनाएं जो हमारे लिए किसी फैक्ट और knowledge से कम नहीं है। आज ही के दिन अठारह सौ सतासी में भारत की प्रथम महिला डॉक्टर आनंदी गोपाल जोशी का निधन हुआ था। Anandibai जोशी पुणे शहर में जन्मी पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने डॉक्टर की डिग्री ली थी। जिस दौर में महिलाओं की शिक्षा भी दूभर थी, ऐसे में विदेश जाकर डॉक्टर की डिग्री हासिल करना अपने आप में एक मिसाल है। उनका विवाह 9 साल की अल्प आयु में उनसे करीब 20 साल बड़े गोपाल राव से हो गया था। जब 14 साल की उम्र में वे मां बनी और उनकी एकमात्र संतान की मृत्यु 10 दिनों में ही हो गई तो उन्हें बहुत बड़ा आघात लगा। अपनी संतान खो देने के बाद उन्होंने यह प्रण लिया कि वह एक दिन डॉक्टर बनेगी और ऐसी असमय मौत को रोकने का प्रयास करेंगी। उनके पति गोपाल राव ने भी उनको भरपूर सहयोग दिया और उनकी हौसला अफजाई की। डिग्री पूरी करने के बाद जब Anandibai भारत लौटी तो उनका स्वास्थ्य बिगड़ने लगा और 22 वर्ष की अल्प आयु में ही उनकी मृत्यु हो गई। यह सच है कि Anandibai ने जिस उद्देश्य से डॉक्टरी की डिग्री ली थी उसमें वह पूरी तरह सफल नहीं हो पाई, परंतु उन्होंने समाज में वह स्थान प्राप्त किया जो आज भी एक मिसाल है। 320 ईस्वी में आज ही के दिन Chandragupta प्रथम को पाटलिपुत्र का शासक बनाया गया था। Chandragupta प्रथम गुप्त वंश का तीसरा और प्रतापी राजा था जिसने गुप्त संवत की शुरुआत की। सम्राट बनने के बाद उसने लिच्छवी राज्य के साथ पारिवारिक संबंध बनाया और खुद को महाराजा धीराज की उपाधि दी, जो प्राय एक उच्च शासक के लिए प्रयोग की जाती थी। आज ही के दिन अठारह सौ सत्तावन में आज़ादी की चिंगारी भड़की थी। व्यापारी के रूप में भारत आए अंग्रेजों ने धीरे धीरे जिस बर्बर और घृणित तरीके से अपने साम्राज्यवादी चालों को आकार देना शुरू किया, उसका समाज के प्रत्येक वर्ग ने अपने अपने तरीके से विरोध किया। अंततः यही असंतोष अठारह सौ सत्तावन के जन विद्रोह के रूप में सामने आया, जिसने अंग्रेजी शासन की जड़ों पर प्रहार किया। आज़ादी के लिए कसमसाते देश में उठी विद्रोह की पहली चिंगारी बंगाल से भड़की थी। दरअसल ब्रिटिश सरकार ने दिसंबर अठारह सौ छप्पन में पुरानी बंदूकों के स्थान पर नई राइफलों का प्रयोग शुरू किया, जिसके कारतूस पर लगे कागज को मुंह से काटना पड़ता था। बंगाल की सेना को पता चला कि इस कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी मिली हुई थी। चर्बी वाले कारतूसों के प्रयोग के खिलाफ सर्वप्रथम बहरामपुर के सैनिकों ने 26 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह कर दिया और विद्रोह की आंच देखते देखते एक जन विद्रोह में बदल गई। इसे देश में अंग्रेजों के खिलाफ पहली जन क्रांति कहा जाता है। 26 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को मुंबई में पैदा हुए मनमोहन एक ऐसे फिल्म प्रोड्यूसर और डायरेक्टर थे जिसे दर्शकों की नब्ज पर अच्छी खासी पकड़ थी। एक ऐसा नाम था जो हिट फिल्मों का फार्मूला जानते थे। कहते हैं amitabh bachchan के करियर को ऊंचाई तक पहुंचाने में मनमोहन का बड़ा हाथ था। उनके पिता का नाम कीकू देसाई था, जो एक फिल्म प्रोड्यूसर और पैरामाउंट स्टूडियो के मालिक थे। उनके छोटे भाई सुभाष देसाई भी फिल्म निर्माता बने। Manmohan Desai की पहली पत्नी का नाम जीवन प्रभा था, जिसका देहांत 1979 में हो गया। उसके बाद उन्नीस सौ बयानवे से अपनी मृत्यु तक अभिनेत्री नंदा से जुड़े। Manmohan Desai का एक पुत्र केतन देसाई है, जो अपने पिता की तरह संवेदनशील फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। केतन देसाई का विवाह कंचन कपूर से हुआ है, जो शम्मी कपूर और गीता बाली की बेटी है। Manmohan Desai 1 मार्च उन्नीस को गिरगांव में बालकनी से झुकते समय नीचे गिर गए, जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी। उन्नीस सौ छियासठ में आज ही के दिन महान स्वतंत्रता सेनानी और देशभक्त विनायक दामोदर savarkar का निधन हुआ था। विनायक savarkar का जन्म महाराष्ट्र के नासिक के निकट भागुर गांव में हुआ था। उनकी माता जी का नाम राधाबाई, पिताजी का नाम दामोदर पंत savarkar था। इनके दो भाई गणेश व नारायण दामोदर savarkar तथा एक बहन नैनाबाई थी। जब वे केवल नौ वर्ष के थे तभी हैजे की महामारी में उनकी माता जी का देहांत हो गया। इसके सात वर्ष बाद 1899 में प्लेग की महामारी से उनके पिता का भी स्वर्गवास हो गया। savarkar बीसवीं शताब्दी के सबसे बड़े हिंदूवादी रहे। विनायक दामोदर savarkar को बचपन से ही हिंदू सबसे बेहद लगाव था। savarkar ने जीवन भर हिंदू, हिंदी और हिंदुस्तान के लिए काम किया। savarkar को छह बार अखिल भारतीय हिंदू महासभा का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया। हिंदू राष्ट्र की राजनीतिक विचारधारा को विकसित करने का बहुत बड़ा श्रेय savarkar को जाता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में आज ही के दिन गुजरात के अहमदाबाद में देश का पहला पतंग संग्रहालय संकर केंद्र स्थापित किया गया था। अहमदाबाद के पालड़ी में संस्कार केंद्र के परिसर में स्थित पतंग संग्रहालय का निर्माण भानुभाई शाह ने किया था। इसे उन्नीस सौ चौवन में प्रसिद्ध वास्तुकार ले कॉर्बूसियर द्वारा डिजाइन किया गया था। यह संग्रहालय विशिष्ट नक्काशीदार पतंगों के मिरर वर्क, ब्लॉक प्रिंट पतंग, जापानी पतंग आदि का विस्तृत प्रदर्शन करता है। छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को अमेरिका के world trade centre की पार्किंग में धमाके में छह लोगों की मौत हुई थी। इस बिल्डिंग की पार्किंग में विस्फोटकों से भरा एक ट्रक पार्क किया गया था। उस ट्रक में जोरदार धमाका हुआ था।